हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम पढ़ने जा रहे हैं भारत की प्रमुख झीलों के बारे में। आज का हमारा टॉपिक है भारत की प्रमुख झीलें। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हर एग्जाम में आपसे यहाँ से सवाल पूछे जाते हैं, हर एग्जाम में आपसे यहाँ से सवाल पूछे जाते हैं, कोई सा भी एग्जाम हो, यूनिवर्सल टॉपिक है। तो आइए सेशन को चालू करेंगे और चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले पहला सवाल आता है, इसमें आपको यह बताया गया है कि आपसे स्टेट पूछेगा। सबसे पहले बात आपसे कहाँ पूछेगा? स्टेट पूछेगा कि यह किस भारतीय राज्य में स्थित है, किस भारतीय राज्य में यह स्थित है, यह आपसे पूछा जाएगा। और फिर हम आपको एक इम्पोर्टेंट जानकारी जो भी इससे संबंधित होगी वह भी देंगे, जहाँ जहाँ आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो आइए सेशन को चालू करते हैं और चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं। डल झील कहाँ स्थित है? तो अपन ध्यान रखेंगे डल झील जम्मू कश्मीर में स्थित है। डल झील जम्मू कश्मीर में स्थित है और इम्पोर्टेंट सवाल है, ध्यान रखना है आपको। ठीक है, अब आता है हमारा वुलर झील कहाँ स्थित है? वुलर झील भी जम्मू और कश्मीर में स्थित है। यह आप लोगों के यहाँ से ध्यान रखेंगे, जम्मू कश्मीर में कौन सी झील स्थित है? वुलर झील स्थित है। अब लिखिए, वुलर झील का एक पॉइंट आएगा, भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी झील है? वह वुलर झील है। और जो किस भारतीय राज्य में स्थित है? यह जम्मू कश्मीर में स्थित है। यहाँ से आप क्या ध्यान रखेंगे, भारत की सबसे अधिक मीठे पानी की, भारत में सबसे बड़े मीठे पानी की वाली झील कौन सी है? वुलर झील है। और तुलबुल परियोजना किस जगह स्थित है? वह भी वुलर झील जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो दोनों पॉइंट आप यहाँ से याद रखेंगे। डल झील कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। और वुलर झील भी कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। वुलर झील के बारे में आपको बता दिया, मीठे पानी की झील है सबसे बड़ी भारत की। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? वह वुलर झील है जो जम्मू कश्मीर में स्थित है। अब बात करते हैं अपन, आगे बढ़ते हैं, आइए। राजसमंद झील राजस्थान, राजसमंद झील राजस्थान। ध्यान रखना, राजस्थान की जितने भी झीलें हैं आपको दो ही जगह की झीलें याद रखनी है अधिकतर। कौन कौन सी? एक तो जम्मू कश्मीर और राजस्थान। तो आइए, राजसमंद झील कहाँ पर स्थित है? यह राजस्थान में स्थित है। अब बात करते हैं सांभर झील कहाँ स्थित है? यह राजस्थान में स्थित है। और सांभर झील के आप नोट डाल के लिखिए, राजस्थान में सबसे अधिक खारे पानी की झील, राजस्थान में सबसे अधिक खारे पानी की झील कौन सी है? वह हमारी सांभर झील है। कौन सी झील है? सांभर झील है। और किस भारतीय राज्य में स्थित है? यह राजस्थान में स्थित है। ठीक है, आगे बात करते हैं अपन।
हुसैन सागर झील कहाँ स्थित है? हुसैन सागर झील आंध्र प्रदेश में स्थित है। कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश में। अब आता है पुलिकट झील तमिलनाडु में। इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान रखेंगे। पुलिकट झील कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में। लोकटक झील, लोकटक झील कहाँ है? मणिपुर में। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि पूरे विश्व का एकमात्र तैरता हुआ पार्क, जिसका नाम क्या है? किबुल लामजाओ नेशनल पार्क। क्या नाम है उसका? किबुल लामजाओ नेशनल पार्क। के कहाँ स्थित है? वह मणिपुर में स्थित है। तो लिखिए, लोकटक झील पूर्वोत्तर भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। पूर्वोत्तर भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? लोकटक है। और पूरे भारत में सबसे मीठे पानी की झील कौन सी है? वह वुलर झील है। तो ध्यान रखना, सवाल आपसे दे देता है क्या पूर्वोत्तर भारत का पूछ रहा है या संपूर्ण भारत का पूछ रहा है, तो यहाँ से आप दोनों बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। ठीक है, यहाँ तक के पॉइंट क्लियर हो चुके हैं। आइए और ध्यान रखेंगे आप कहाँ स्थित है? मणिपुर में स्थित है। इस झील में केबुल, केबुल लामजाओ नाम का तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क स्थित है। यह आपसे अधिकतर बार पूछता है, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क जो मणिपुर में स्थित है वह किस झील पर बसा हुआ है? तो आप बताएंगे कौन से पे? लोकटक झील पे। कौन से पे? लोकटक झील पे। शेषनाग झील कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है, नाम याद रखेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं, देखो अभी तक अपने थोड़ी देर, थोड़ी देर पहले क्या पढ़ा था? राजसमंद। क्या पढ़ा था? राजसमंद झील कहाँ स्थित है? राजस्थान में। तो यह आपसे पूछा गया है जयसमंद झील कहाँ स्थित है, तो आप वहां से उसको कॉलरेट करके याद करने का प्रयास कीजिए। डीडवाना झील राजस्थान, डीडवाना झील राजस्थान। अब देखना एक पॉइंट याद करने का, देखो मैं आपको बताता हूँ क्या, उत्तराखंड की जितनी भी झीलें आएगी ना, जिनके पीछे क्या होगा? ताल जुड़ा होगा। क्या जुड़ा होगा? ताल जुड़ा होता है। जितनी भी झील आएगी, जैसे एग्जाम्पल लेते हैं सात ताल, लिखिए, पहली झील आती है सात ताल, फिर आती है नैनीताल, फिर आती है राकस ताल, फिर आती है माला ताल, फिर आती है खुरपतवा, खुरपतवा, खुरपा ताल, खुरपाताल। तो ठीक है, तो जिनके पीछे भी ताल जुड़ा रहेगा ना, उनका संबंध किससे होगा? उत्तराखंड से उनका संबंध होता है। तो आप यह ट्रिक से याद रखेंगे, जिनके पीछे भी ताल आएगी वह कहाँ पे होगा? उत्तराखंड में स्थित होगा। ठीक है, आगे बात करते हैं कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में, इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान रखेंगे। चिल्का झील लिखिए, चिल्का झील कहाँ स्थित है? ओडिशा में स्थित है। तीन स्टार लगा लीजिए अच्छे अच्छे से इसके ऊपर। अब स्टार लगाए तो यह इंपॉर्टेंट हो गया। तो पहला पॉइंट लिखिए, भारत की सबसे बड़ी तटीय झील चिल्का झील है। भारत की सबसे बड़ी तटीय झील कौन सी है? चिल्का झील है। कहाँ स्थित है? ओडिशा में स्थित है। ध्यान रखना, लोकेशन आपसे हमेशा पूछता है। और भारत की सबसे बड़ी कौन सी झील है? तटीय झील है। यह एक खारे पानी की एक लैगून झील है। नौसेना का प्रशिक्षण केंद्र यहीं पर स्थित है। ठीक है, आपको यह सारे पॉइंट याद रखने हैं। लोनार झील, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। लोनार झील कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। और लिखिए लोनार झील का पॉइंट, नोट डाल के लिखिए। महाराष्ट्र के बुलढाणा जिले में स्थित लोनार झील ज्वालामुखी उद्गार से बनी झील है। तो भारत की एकमात्र ऐसी झील जो काय से बनी है? ज्वालामुखी उद्गार से। जब आपको झीलों नदी इनके बारे में पढ़ाया गया था विद डिटेल, तो आपको बताया गया था इनके निर्माण में एक पॉइंट आया था कि ज्वालामुखी निर्माण से भी झीलों का निर्माण होता है। ज्वालामुखी उद्गार से भी किसका निर्माण होता है? झीलों का निर्माण होता है, यह आपको बता दिया गया था। अब आता है बेम्बेनाड झील कहाँ स्थित है? यह केरल में स्थित है, ठीक है। मानसबल झील जम्मू कश्मीर में स्थित है। पिछोला, पिछोला झील का संबंध राजस्थान से है और बहुत बार एसएससी आपसे सवाल पूछता है पिछोला झील कहाँ संबंध है? राजस्थान से है। आइए मालताल, देखो क्या आ गया इसके पीछे? ताल, क्या आ गया? ताल। और ताल का अपन ने क्या कोरिलेट किया था? उत्तराखंड से। मालताल झील कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में। अब आता है देखो खुपाताल, यह भी दोनों उत्तराखंड में, ध्यान रखेंगे आप। अनंतनाग झील कहाँ स्थित है? यह जम्मू कश्मीर में। अनंतनाग कहाँ है? जम्मू कश्मीर में, ठीक है। और लिखिए आप पेरियार झील सबसे इंपॉर्टेंट, ये देखो इसमें लिखाया नहीं है लेकिन आप लिखिए पेरियार झील। पेरियार झील कहाँ स्थित है? यह केरला में स्थित है। तो लिखेंगे अपन पे पेरियार, पेरियार कहाँ स्थित है? यह केरल में स्थित है। कहाँ स्थित है? केरल में स्थित है। तो राजस्थान की अब दोबारा एक बार रिवाइज करेंगे। सांबर झील सबसे अधिक खारे पानी की झील सांबर है। फिर आती है राजसमंद, राजसमंद से अपन ने एक और याद करा Jaisamand. Pichola very very important, Lunak Sagar, Didwana. फिर अपन ने बड़ा लोकटक झील कहाँ स्थित है? मणिपुर में स्थित है, ठीक है। यहाँ तक की बातें क्लियर हो चुकी है। और बात करेंगे अपन, लिखिए देखो नागार्जुन सागर, नागार्जुन सागर किस नदी पर स्थित है? तो आपको इसका ध्यान रखना कृष्णा नदी पर स्थित है। कहाँ स्थित है? कृष्णा नदी पर स्थित है। अब बात करेंगे अपन उकाई, उकाई ताप्ती नदी पर स्थित मानव निर्मित झील है। यह सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है उकाई। सबसे पहला पॉइंट आप क्या याद रखेंगे? सबसे पहला पॉइंट इसके लोकेशन, उकाई कहाँ है? गुजरात में स्थित है। और यह क्यों फेमस है? मानव निर्मित झील है। भारत की प्रथम मानव निर्मित झील कौन सी है? उकाई है। कौन सी है? उकाई है। यहाँ तक की बातें क्लियर हो चुकी है। कौन सी झील है? उकाई है। भारत की में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील का नाम लिखिए आप, चोलामू। क्या है? चोलामू। चोलामू यह भारत में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील है। किस भारतीय राज्य में पड़ेगी? यह है सिक्किम में यह पड़ती है। सिक्किम में यह पड़ती है। तो आज का हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हर एग्जाम की दृष्टि से, कोई भी एग्जाम ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर उसके लिए हो, सब एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। ऐसे ही आप चैनल को प्यार देते रहिए, लाइक शेयर कमेंट अधिक से अधिक शेयर करें इसको अधिक से अधिक। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें, फिर बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you, धन्यवाद, नमस्कार।